नमस्कार and welcome to Study Glows my dear friends. मेरा नाम है Prashant Mavani. I hope you all are doing good. दोस्तों, आज हम CPEC यानी कि China Pakistan Economic Corridor के बारे में विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। We are going to understand कि ये प्रोजेक्ट एक्चुअली है क्या एंड थिंग्स लाइक that. और CPEC जो है ना दोस्तों, ये भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। स्ट्रेटेजिकली अगर हम बात करें तो भी CPEC जो है it is you know very crucial. और pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर, फिर इंडिया और चाइना के रिलेशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, चाइना और pakistan के रिलेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो भी CPEC के साथ जुड़ी हुई जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो आपको पता होनी ही चाहिए। अब इसको लेकर एक लेटेस्ट अपडेट हमें पढ़ने को मिल रही है। फेज वन के बारे में बात करेंगे, फेज टू के बारे में हम बात करने वाले हैं, क्या इसकी स्पीड रही है, बड़े-बड़े सपने इसके साथ एसोसिएटेड हैं, लेकिन pakistan की जेब जो है वो खाली है। तो चलिए बात करते हैं China Pakistan Economic Corridor के बारे में। Of course we are going to go through the map as well. Pakistan के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो पाँच दिनों की यात्रा के लिए गए हैं चाइना, और चाइना और pakistan एक दूसरे को ऑल वेदर फ्रेंड्स कहते हैं। मैं यहां पर लिख देता हूं, इसका मतलब डीप मीनिंग आप समझ लीजिए। ऑल वेदर यानी कि अगर सुख है, दुख है, धूप है, छांव है, डजेंट मैटर, हम दोनों एक दूसरे के permanent friends, all weather friends, right. तो इसको डिप्लोमेटिक वर्ल्ड में कहा जाता है कि बहुत ही डीप रिलेशन है एक दूसरे को एक दूसरे के साथ। और क्यों ना हो, दोनों का एक कॉमन दुश्मन है, that is हमारा देश भारत। फिर China Pakistan Economic Corridor जो है ये pakistan के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एक वक्त था जब ये चाइना के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट था। We are going to talk about this as well. ये भी मैं आपको समझाऊंगा कि चाइना के लिए ये क्यों इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट था या फिर है। और ये जो सेकंड फेज है इसको लेकर जो बड़ी-बड़ी बातें अभी सामने आ रही हैं, और इसमें जो pakistan का जोश है वो तो काफी ज्यादा नजर आ रहा है, लेकिन चाइना जो है वो उतना ज्यादा एक्साइटेड नहीं है when it comes to the second phase of China Pakistan Economic Corridor. अब देखिए, CPEC 62 बिलियन डॉलर का ये प्रोजेक्ट 2015 में अनाउंस किया गया। And I am sure you know कि जो चाइना के शी जिनपिंग हैं उन्होंने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को लॉन्च किया। ये जो बीआरआई प्रोजेक्ट है ये चाइना के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं आपको क्विकली ये जो CPEC है उसका मैप दिखा देता हूं। दोस्तों, बहुत सारे अलग-अलग इमेजेस अवेलेबल थे, अलग-अलग मैप्स अवेलेबल हैं online. If you will go through it you will find it easily. लेकिन ये वाला जो है ये थोड़ा ब्लर है, लेकिन इसकी सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि यहां पर हमारा जो कश्मीर है, भारत का जो मैप है, ये प्रॉपर इसमें दिखाया गया है। Number one, this is one of the main reason कि मैंने इसको यूज किया है। यहां पर आप देखिए China, you can see here, यहां पर अफगानिस्तान, ये ईरान यहां पर है, और पूरा जो pakistan है वो यहां पर आपको नजर आता है। ये अरेबियन सी वाला पोर्शन है, यहां पर आपको ग्वादर नजर आता है, और पूरा ये जो डॉटेड एक लाइन है, this is CPEC। And as you can see here, ये इतना अच्छा इन्फोग्राफिक मुझे मिला कि यहां पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो पोर्शन है देश का pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर, जो अभी ये वाला कश्मीर का पोर्शन गिलगित बल्तिस्तान वाला रीजन जो है, तो ये pakistan के कंट्रोल में है और यहां से ये निकलता है ये project CPEC, right. So pay attention. अब इस मैप को अभी आज के डिस्कशन में हम देखने वाले हैं, we are going to go through it, right. बार बार इस पर आएंगे हम, या फिर जब जरूरत होगी तब इस पर आएंगे। अब I was talking about BRI. BRI जो है ये शी जिनपिंग का एक ऐसा प्रोजेक्ट है, इस फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है, पेट प्रोजेक्ट है, और जो शी जिनपिंग उनकी इमेज, उनकी रेप्यूटेशन बीआरआई में हेवीली इन्वेस्टेड है। चाइना का जियोपॉलिटिकल इन्फ्लुएंस बढ़ाने के लिए बिलियंस ऑफ डॉलर्स जो हैं इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स में अलग-अलग सौ से ज्यादा देशों में इन्वेस्ट करने की बात है। और इसमें जो सरताज हैं बीआरआई प्रोजेक्ट जो है, इसका सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई कंपोनेंट है तो that is China Pakistan economic corridor. उसके पीछे कुछ रीजंस हैं, आप समझ लीजिए। मैंने आपको बताया ना कि चाइना और pakistan जो है वो एक दूसरे को ऑल वेदर फ्रेंड्स कहते हैं। तो अगर आपका सबसे इंपॉर्टेंट मित्र देश जो है उनके साथ आपका ये CPEC वाला प्रोजेक्ट है, अगर यही सक्सेसफुल नहीं है तो फिर बीआरआई जो है वो सक्सेसफुल कैसे होगा? नंबर वन, ये एक बहुत बड़ा प्रश्न पैदा होता है। सेकंड चीज, बीआरआई जो है वो दुनिया की मदद करने के लिए है, लेकिन जो भारत है उसकी सॉवरेनिटी, उसकी संप्रभुता जो है उसका आप उल्लंघन कर रहे हैं, तो क्या ये बीआरआई एथिकल है? ये भी एक बहुत बड़ा प्रश्न उठता है। और ये CPEC प्रोजेक्ट जो है अगर सक्सेसफुली आगे नहीं बढ़ पा रहा है तो फिर दूसरे देश इसको लेकर उतने ज्यादा एक्साइटेड नहीं रहेंगे। You see, this is the reason कि CPEC को समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाता है। CPEC प्रिडोमिनेंटली पावर प्लांट्स एक इंफ्रास्ट्रक्चर का प्रोजेक्ट है, रेल एंड रोड नेटवर्क्स और ग्वादर जो है उसका डीप सी पोर्ट डेवलप करने का ये पूरा प्रोजेक्ट है, right, as you can see here. तो ये रहा ग्वादर, ठीक है, ये डीप सी पोर्ट है। अब एज यू कैन सी ये जो चाइना का कशगर है तो कशगर को कनेक्टिविटी डायरेक्टली मिलेगी, means it is going through Gilgit Baltistan, पूरा जो pakistan है तो उसमें से बीच में से निकलकर पूरा pakistan चीर कर ये ग्वादर और कशगर को ज्वाइन करने की बात है, राइट। इसकी दूसरी जो खास बात है दैट इज pakistan को यहां पर यह बताया जाता है कि pakistan जो है तो उसको पूरा ये, क्योंकि यहां से पूरा गुजर रहा है तो pakistan के बहुत सारे क्षेत्रों में रोड बनेगा, रेल नेटवर्क एक्सेट्रा। लेकिन चाइना जो है उसको सबसे बड़ा फायदा जो होगा इसका वो ये है कि चाइना को पहली बार डायरेक्ट एक्सेस मिलेगा इंडियन ओशन का। वरना इंडियन ओशन में आना है तो आपको घूम घूम कर आना पड़ता है, लेकिन अब चाइना जो है उसको डायरेक्ट इस ये CPEC के माध्यम से इंडियन ओशन का एक्सेस मिलेगा। This is the biggest thing for China. पता है क्यों? क्योंकि जो ऑयल आता है, this is Arabian Sea as you can see here, right. थोड़ा इस तरफ आप जाएंगे यू कैन सी ईरान, थोड़ा आप ऐसे जाएंगे तो यू विल फाइंड ये सारे Arabic countries, Middle East, West Asia. तो जो ऑयल है यहां से निकलेगा तो ऑयल की शिप जो है वो डायरेक्टली पहुंच जाएगी ग्वादर, और ग्वादर से pakistan होकर ये वाला जो चाइना का पोर्शन है तो ये उतना ज्यादा उसका जो डेवलपमेंट करना है तो उसके लिए ऑयल का एक्सेस डायरेक्टली यहां पर मिल जाएगा। और फिर ये वाला पोर्शन जो है, एज यू कैन सी, यहां पर तिब्बत वाला रीजन है, तो तिब्बत से बहुत सारी नदियां पैदा होती है, तो चाइना इज यूजिंग वाटरवेज, तो वाटरवेज के माध्यम से चाइना के बड़े-बड़े शहरों तक ऑयल और ये सारी चीजें पहुंचाई जाएगी। देखिए इतना बड़ा प्रोजेक्ट, इतना बड़ा एक विजन लेकर चाइना जो है वो यहां पर चल रहा है। तो चाइना के लिए ये इंपॉर्टेंट है from Indian Ocean point of view, from oil point of view and of course BRI की जो मेन इमेज है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से। और एक न्यूज एजेंसी है, ऑफिशियल चाइनीज न्यूज एजेंसी है, अ, शिन्हुआ, तो इसका कहना यह है कि 2022 तक चाइना ने 25.4 बिलियन डॉलर्स जो है उसका डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट किया है CPEC में। तो कहते हैं ना कि पानी की तरह पैसे जो हैं वो चाइना ने यहां पर बहाए हैं। अब फेज वन की बात करते हैं। देखिए अगेन जो फोकस है it is on infrastructure, energy, port development projects, लेकिन अभी तक फेज वन का जो डेवलपमेंट रहा है, जो प्रोग्रेस रहा है, दैट इज पैची, अटक अटक कर ये चल रहा है। और जो लेटेस्ट डेटा आ रहा है, अलग-अलग जो न्यूज एजेंसीज हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ जुड़ी हुई कंपनीज, तो इसका जिस्ट यही निकल कर आता है कि ग्वादर में इतना कुछ खास नहीं हुआ है। इंडियन एक्सप्रेस ने 2022 में अपने एक रिपोर्ट में बताया था कि most of the projects around the port were far from completion, कि अभी कंप्लीशन से बहुत ही दूर है। 2022 की बात है, राइट। तो चलिए अब ये बहाना निकाला जाएगा कि 2020 से, अम, समझ लीजिए 2022 तक कोविड और ये सारी चीजें चल रही थी, लेकिन उसके बाद भी आज भी अगर आप देखेंगे then you will find the same thing कि far for, far from completion, इस प्रकार का स्टेटस है वहां के प्रोजेक्ट्स का। स्नेल पेस जो कहते हैं ना, बहुत ही स्लो स्पीड से चीजें चल रही है और इस चीज को लेकर चाइना काफी ज्यादा चिंतित है। दो ऐसी चीजें हैं जिसको लेकर चाइना बहुत ज्यादा चिंतित है। इनफैक्ट तीन बड़ी चीजें हैं, दो चीजें मैं अभी आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। नंबर वन इज करप्शन, बहुत ज्यादा करप्शन है pakistan में। And second thing is red tape, means चीजों को आगे बढ़ाना। You know what red tape is, right? जो फाइल्स होती हैं वो डेस्क पर ही पड़ी रहती है, एक जगह से दूसरी जगह, हर जगह पर आपको परमिशन और ये सारी चीजों को लेकर you need to pay money, cost जो है वो बढ़ जाता है। It is not just cost, right? China के पास कहता है डीप पॉकेट्स है, यानी कि बहुत सारे पैसे हैं उनकी जेब में, लेकिन जो समय है, this is the most important. आप समझिए यहां पर जो दो कल्चर है ना वो क्लैश हो रहे हैं। ये डीपेस्ट एनालिसिस हो रहा है अभी, इतने डीप में आई डोंट थिंक सो, ऊपर ऊपर से चीजें जो है वो ज्यादातर लोग देख लेते हैं। इतने डीप अंडरस्टैंडिंग जो हम कल्टीवेट करते हैं, this is the most important thing. ये क्रिटिकल एनालिटिकल स्किल जो है वो डेवलप करना, this is the most important thing. Once you have developed this skills, उसके बाद किसी भी चीज पर आप इसको अप्लाई कर सकते हैं और आप उसकी गहराई तक जा पाएंगे। मैंने कहा ना दो कल्चर्स यहां पर क्लैश हो रहे हैं। किस प्रकार के cultures? I am talking about work culture. China का जो वर्क कल्चर है, you know China is known for fast pace. जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर का काम है तो वो फटाफट क्लीन कर देंगे, फटाफट कंप्लीट कर देंगे।
रोड है, एक ऐसा रोड जिसको हमारे देश भारत में बनने के लिए तीन साल लगेंगे, चाइना छह महीने के अंदर उसको बना लेगा। मीन्स में छह महीने जो है वो बहुत ही आ, कहते हैं ना कि ऐसे बहुत ही डिप्लोमेटिकली बोल रहा हूं, तीन महीनों के अंदर भी बनाने की क्षमता है चाइना की। This is the means इस चीज को आप रिजेक्ट नहीं कर सकते, इस चीज को आप इग्नोर नहीं कर सकते। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में चाइना की जो स्पीड है it is one of the best in the world. और दूसरी तरफ Pakistan, snail pace, one of the slowest in the world. तो ये दो चीजें जो हैं, ये दो कल्चर्स जो हैं, वर्क कल्चर, ये क्लैश होते हैं। पैसे जो हैं ज्यादा लगेंगे, चाइना एक ऐसा देश है जो पैसों को लेकर it's not that much कि भाई सौ रुपए कहते हैं और एक सौ बीस रुपए ले लिया, कोई बात नहीं, जा ऐश कर। चाइना ऐसा है। लेकिन वक्त जो लगेगा, जितना लगना चाहिए उससे ज्यादा वक्त लग रहा है, ये चीज जो है वो चाइना बर्दाश्त नहीं कर पाएगा और नहीं कर पा रहा है। इस चीज को चाइना डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा है। फिर जो इश्यू है that is of security. कितने सारे Chinese engineers, Chinese workers, Chinese citizens जो हैं उन पर अटैक हुए हैं। कई जगहों पर बॉम्ब फेंके गए, कई जगहों पर गोलियों से उनको मारा गया। तो जो बलूचिस्तान प्रोविंस है जहां पर ये ग्वादर लोकेटेड है, एक बार इसको क्विकली देख लेते हैं। So as you can see read here, मैंने स्टार्टिंग में ही बताया ना कि ये थोड़ा जो मैप है जो हम यूज कर रहे हैं अभी, ये इन्फोग्राफिक जो यूज कर रहे हैं, it is not that clean, I do understand, ये थोड़ा ब्लरी है, लेकिन आप forget about that thing. The most important thing है कि आप इस चीज को ऑब्जर्व कीजिए कि ये जो पोर्शन है, ये बलूचिस्तान वाला जो क्षेत्र है, तो यहाँ पर बलूची लोग रहते हैं। अब ये लोग जो हैं ये CPEC को लेकर खास करके खुश नहीं है, क्योंकि उनका ये स्ट्रांगली मानना है कि ये CPEC प्रोजेक्ट की वजह से उनके साथ इकोनॉमिक इनजस्टिस हुआ है। ग्वादर जो है उनके लिए इकोनॉमिक इनजस्टिस का एक सिंबल है, और जो जॉब्स जनरेट करने की बात थी, जो इकोनॉमिक डिविडेंड्स उनको मिलने वाला था, ये सारी चीजें बड़े बड़े वादे किए गए, उनको कुछ नहीं मिला है। गवर्नमेंट और ट्रेडर्स ने भी यही किया है। जो सिंध प्रोविंस के हैं, जो पंजाब प्रोविंस के जो बड़े बड़े ट्रेडर्स हैं, बड़े बड़े बिजनेसमैन जो हैं, बिजनेस हाउसेस इनफैक्ट, उन्होंने यहां पर इन्वेस्टमेंट किया, वो अपनी कंपनीज लेकर आए और ये कहा गया था कि बलूचिस्तान जो है उनके लोगों को गुड क्वालिटी जॉब्स मिलेगी और फिर ये कंपनीज जो पैसे कमाएंगी तो ये यहां पर सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करेंगे, स्कूल्स क्रिएट करेंगे, hospitals and so many things. लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं, ना तो गवर्नमेंट ना तो ट्रेडर्स ने अपनी प्रोमिसेस जो हैं उनको फुलफिल की, और ये सारी चीजों की वजह से बलूची लोग जो है ये काफी ज्यादा नाराज हो चुके हैं। और यही सिक्योरिटी कंसर्न की वजह से अब चाइना और ज्यादा पैसे इनमें इस, इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करे, ये थोड़ा अब चाइना का जो जोश है वो थोड़ा कम होता नजर आ रहा है when it comes to CPEC। लेकिन pakistan जो है उसके तो होप्स काफी ज्यादा हैं। प्राइम मिनिस्टर शरीफ और उनकी जो टीम है वो ये मानकर चल रही है कि जल्द से जल्द pakistan की इकोनॉमी जो है उसको भी बैक बैक टू ट्रैक या फिर आप कह सकते बैक ऑन ट्रैक लाने के लिए अगर कोई एक प्रोजेक्ट काम कर सकता है तो that is CPEC। और pakistan की सरकार का ये एक कॉन्फिडेंस है कि जल्द से जल्द वो CPEC जो है उसको भी बैक ऑन ट्रैक जल्द से जल्द लेकर आएंगे।
CPEC जो है इसने डेफिनेटली जो कुछ ऐसे सेक्टर हैं जैसे ट्रांसपोर्टेशन, एनर्जी, ऐसे सेक्टर्स को बूस्ट किया है, लेकिन ओवरऑल जो इकोनॉमिक प्रोडक्टिविटी और इकोनॉमिक ग्रोथ जनरेट होना चाहिए वो नहीं हुआ। इसका एक छोटा सा एग्जांपल तो मान लीजिए, दो एक शहर है बड़ा ए और एक दूसरा शहर है, ये दो शहर है ए और बी, और ये ए और बी के बीच में एक रोड बना है या फिर बन रहा है, और बीच में छोटे गांव है, एक गांव का नाम है वन, एक का नाम है टू, थ्री, फोर, ऐसे मान लीजिए कुछ गांव और टाउन्स जो है वो बीच में है। अब जब आप ए और बी के बीच में ये रोड क्रिएट कर रहे हैं तो डेफिनेटली यहां पर गांव वन जो है तो वो थोड़ी चाय की दुकान, टपरी एक्सेट्रा ये खोलेगा, किसी ने यहाँ पर एक पेट्रोल पंप खोल लिया, किसी ने यहाँ पर एक छोटी सी ढाबा, बहुत सारी ऐसी चीजें जो है वो सेटअप होने लगी। और जब तक ये प्रोजेक्ट चल रहा था तब तक लोगों को कंस्ट्रक्शन में काम मिला एक्सेट्रा। लेकिन ये रोड बनने के बाद ऐसा नहीं हुआ कि ए और बी के बीच में ट्रेडिंग बढ़े या फिर वन और बी के बीच में, थ्री और ए के बीच में ट्रेडिंग बढ़े, you know what I mean. तो ऐसा जो है वो यहां पर नजर नहीं आ रहा है। और चाइना जो है उसका अप्रोच काफी क्लियर है। मैंने आपको बताया ना कि चाइना जो है ये टाइम को लेकर, टाइम का जो कल्चर है उनका, ये कंपेयर टू pakistan एक अलग लेवल का है। तो अब लोकल कंपनीज जो है pakistan की, उसके साथ चाइनीज कंपनीज जो है वो पार्टनरशिप नहीं कर रही है। और देखिए यहां पर मूर्खता कितनी है pakistan की, चाइना जो है उसको यहां पर टैक्स एग्जेम्पशन दिया गया है। तो अगर आपको टैक्स एग्जेम्पशन है तो फिर वो pakistan की जो बकवास कंपनीज हैं उनके साथ वो काम क्यों करेंगे? वो चाइना की बेस्ट कंपनीज को लेकर आएंगे when it comes to project and things. तो सारा सामान, सारी चीजें जो है वो चाइना से आती हैं, इंक्लूडिंग लेबर। तो pakistan के बिजनेसेस जो हैं उनको डायरेक्टली उतना कोई खास फायदा इसमें से नहीं हो रहा है। तो ये सारी चीजों को अगर हम स्टडी करें तो पता चलता है कि भाई ये प्रोजेक्ट जो है वो अटक अटक कर चल रहा है, इतने बिलियंस ऑफ डॉलर्स जो है उसमें इन्वेस्ट कर भी दिए हैं और फ्यूचर में ये प्रोजेक्ट जो है वो फेल होगा। ये फेल होगा that means CPEC fail होगा and it is a good thing for us. The reason is, Bharat ने कहा था कि देखिए ये जो आप CPEC है ना, ये हमारा पीओके गिलगित बल्तिस्तान वाला जो रीजन है तो वहां से गुजर रहा है। तो चाइना ने उस समय पर बहुत ही कैजुअली इन सारी चीजों को लिया, हमारी सिक्योरिटी, हमारी सॉवरेनिटी को नजरअंदाज किया। That's why India will be more than happy कि अगर ये प्रोजेक्ट फेल हो जाए। अब कर्ज जो है वो pakistan पर बढ़ता ही जा रहा है। चाइना होल्ड्स रफली 30 billion dollar of Pakistan 126 billion external debt. अभी जो कर्ज है टोटल इट इज ऑफ 126 बिलियन, उसमें से 30 बिलियन जो है वो चाइना ने दिया है। और, uh, आईएमएफ का रिपोर्ट यह कहता है कि जुलाई 2021 से मार्च 2022 के बीच में जो बायलैटरल डेट सर्विस हुआ pakistan का, तो इसमें से 80% से ज्यादा जो है वो बीजिंग, यानी कि जो लोन्स आपको पे करनी है तो उसमें सबसे ज्यादा इंस्टॉलमेंट आप किसी को दे रहे हैं तो दैट इज टू चाइना। और बहुत सारे लोगों ने ये CPEC को एक नियो कॉलोनियल प्रोजेक्ट कहा है।
बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में बात करूं तो जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी और खास करके let's say British East India Company जो थी, उसने जो चीजें की वही चीजें जो हैं वो CPEC के द्वारा चाइना कर रहा है। और आईएमएफ ने क्लियरली बता दिया है pakistan को कि भाई हम आप अगर आपको पैसे देंगे तो ये पैसों का इस्तेमाल आप चाइना को इंस्टॉलमेंट पे करने में नहीं करेंगे, तभी आपको पैसे मिलेंगे। तो इन शॉर्ट बॉटम लाइन यही है कि CPEC जो है वो एक मिराज की तरह है। That's it. So that's basically everything from today's uh, discussion, dear friends. Uh, I means that's everything in today's discussion. I hope आज की डिस्कशन से आपको CPEC को लेकर एक डीप अंडरस्टैंडिंग मिली होगी। एंड uh, मैंने कोर्स डिजाइन किया है, इसका नाम है लिमिटलेस लीडरशिप। इस कोर्स को आप Study Glows की वेबसाइट से एक्सेस कर सकते हैं। नहीं देखा है तो देख लीजिए, डेमो वीडियोस अवेलेबल हैं, अवेल कीजिए इसको, it will help you a lot. And do check out my YouTube channel Curiously Education. This is Prashant Mavani. I am signing off for now. I will see you soon. God bless you all. जय हिंद।